अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करिएगा आज मैं बनाने वाली हूँ सरसो का पाल सरसो का साख और मक्के की रोटी तो चलिए हम इसे बनाते हैं आधा किलो मैं ने पालक अच्छे से धो ली है और आधे गलास पानी में हमें ए सुम्सक्राइब जरूर किलो सरसो का साख और एक काओ मैं ने लिया है और एक पाध मैंने लिया है बठुया और इसी भी हमें अच्छे से लेना सबसे इंपॉर्टंट ए года साथ में लिए छे से साथ को लिया लैसुन की एक इंच का टुकडा लिया है अद रिक का और तीन से चार हरी मिर्च लिए और ये इसी स्टेज पे डालना है तड़के में नहीं डालना है थोड़े से तेल में हम इसे अच्छे से फ्राइ करेंगे सबको कम से कम सरसो का साग बनने में हमें एक घंटे का टाइम लगता है आप जितना पेशन्स के साथ इसे बनाएंगे साग हमारा उतना ही स्वादिष्ट बनके तयार होगा तो चलिए इसे हम ढख देते हैं ताकि वो अच्छे से पानी रिलीज करें और सौफ्ट बनें और बीच बीच में हमें इसी तरह की से चलाना है आप इसे मैशर से या मतनी से बीच बीच में चलाते रहें और यह देखिए पालक हमारा पक चुका है एक से दो सीटिया हमें लगानी है और इसे हम ठंडा करने रख देंगे और चलिए फिर से हम इसे साग कुछ चेक करते हैं और इस तरह के से हमें इसे अच्छे से मतना है मतनी होगी तो आप उससे कर सकते हैं तो मैशर से इस तरह के साथ करना है और अच्छे से प्रेशर के साथ करेंगे तो बहुत यात कई लोग के साथ में पालक भी इसमें साथ के साथ पका लेते हैं लेकिन आप इस तरीके से बनाई है बहुत ही स्वादिष्ट बनती है जैसे जैसे देखिए साग हमारा पक चुका है या पक रहा है तो देखिए साग का कलर थोड़ा सा पीला पड़ ही जाता है तो इसी का रिजन है कि मैंने पालक को अलग से पकाया हुआ है ताकि इसका जो हरा पॉन है वो साग में बना रहे है तो चलिए देखिए पालक ठंडी हो चुकी है इसे मैं पीस लेती हूँ और यह देखिए कलर देखिए यही कलर चाहिए था मुझे जो मैं डालूंगी अब इसमें और इस तरीके से डाली और देखिए यही कलर रहेगा और खाने में बहुत अच्छा लगता इस तरीके से बनाईए तीन तड़के देने हैं एक तो हमने पहले साग के साथ ही दे दिया था और इसे भी अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और देखिए अच्छे से घुट गया है तो हम पकने देंगे तब तक चलिए हम इसके दूसरे तड़के की तयारी करते हैं इसके लिए हमें और ज्यादा कुछ चीजे लगती नहीं है और यह देखिए साग हमारा अब इसमें हम डालेंगे दो से चमच मक्य का आटा यह बहुत इंपोर्टन्ट है इसको डालना तब ही आपके सरसो में स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा इससे और ध्यान रखिए कि इसे आपको बीच बीच में चलाते रहना है और चलिए दूसरे तड़की की तियारी करते हम इसमें हमें लेना है सरसो का तेल और हमें डालना है दो प्याज बारीक कटी भी दो प्याज डालनी है इसमें और पांस यच्छे हमें लेसन की कलियां काटके इस तरीके से डाल लेनी है यह हमारा दूसरा तड़का है फाइनल तड़का जब सरसो बन जाएगा उसके बाद हमें देना है और साथ में चले हम मके के आटे की तयारी कर लेते हैं इस तरीके से हमें पानी बॉइल कर लेना है और आटा हमें इसी में ही डालना इसी स्टेज पे ही और अंदाजे से आप डालिएगा ताकि गीला ना हो और इसे हमें थोड़ी देर रेस्ट के लिए रख देते हैं फिर बाद में इसे हम गुनेगे और यह देखिए हमारा दूसरा तड़का प्यास जो अच्छे से गोल्डन करिएगा और यह देखिए हो चुका है हमारा सरसुकत साग बन के तयार है अब तीसरे तड़के के तयारी करेंगे हम फाइनल तड़का है यह इसमें डालेंगे दो से तीन चमच घी इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है आदा चमच मैंने डाला है जीरा वन फोट टीस्पून मैंने डाला हिंग और इसमें हम डालेंगे तीन से चार कलिया लेसन की कटी हुई अदरक के चोटे चोटे टुकडे की है और दो हरी मिर्च डालिए और तीन मैंने लाल मिर्च डालिए सुखी वी बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इसमें और यह प्यारी करियो आप जितना अच्छा इसे गूंदेंगे उतनी अच्छी रोटिया बनेंगी और यह देखे तड़का हमारा बनके तयार है अब इसे हम फाइनल तड़का दे देते हैं और खुश्बू बहुत अच्छी आ रही है और इस तरीके से सारा डाल के हमें अच्छे स रहे तो चलिए हम बनाते हैं मक्के की रोटी आटा इसका एक टिप है बस आप आटा जितना अच्छा गुंदेंगे रोटी हमारी उतनी अच्छी बनेगी और यह देखे मैंने बेलन से अच्छी से बेला है और इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल भी आपकी रोटी दाल लिया है और इसे हमें अच्छे से सेख लेना है दोनों तरफ से एक साइड हमारी हो चुकी है और खाने में तो बहुत ही अच्छी लगती है अगर मक्के की रोटी के साथ आप इसे खाते हैं इसली स्टोर पे अवेलेबल अब हर जगे मिल जाता है बहुत ही स्वादिष्ट यह रेसिपी है आप जरूर ट्राइ करिएगा इसे और यह देखिए इस तरीके से हमें अच्छे से चारो तरफ से सेख लेना है देखिए कहीं से भी ने टूटी है इसली बन गई है और इस तरीके से हमें अच्छे से इसे चारो तरफ से घुमा घुमा के इसे हमें सेख लेना है और यह देखिए हमारी मक्के की रोटी और सरसुका सागबन की तयार है और आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा फिर मिलती एक नई रेसिपिक साथ तब तक के लिए खुश रही है मस रहे है और सबसे इंपोर्टन खाते रही तिल देन टेक केर बाबाई